रिसेंटली फ्लाश की टीम ने फ्लाश सीजन 5 का ट्रेलर रिलीस कर दिया है तो चलिए इस ट्रेलर का ब्रेकडाउन करते हैं शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकन को प्रेस करें नोटिफिकेशन के लिए तो आप शुरू करते हैं यह ट्रेलर ओपन होता है सीजन 4 के एंडिंग सीन के फ्लाश बैक से जहाँ पर हम देखते हैं कि फ्लाश नोरा की मदद से साटलेट डिस्ट्रॉय करता है और सिटी को सेफ करता है इस ट्रेलर में आगे रिवील होता है कि नोरा आलन का सूपरहिरो नेम है एक्सेस कॉमिक में एक्सेस बैरी आलन की ग्रांड डॉटर है लेकिन इस टीवी सीरीज में एक्सेस बैरी आलन की डॉटर है जैसी कि एक्सेस फ्यूचर से तो कॉमिक में एक्सेस लीजन और सूपरहिरो इस टीम की भी मेंबर थी आगे ट्रेलर में Nora Allen admit करती है कि उसने बड़ी गलती की है इस शो के प्रोडूसर्स ने कहा है कि Nora ने जब भी किसी Flash के members के साथ interact किया है तब उसने future को alter किया है यानि कि future change किया है इस ट्रेलर में हम Nora को Gideon की room में देख सकते हैं तो शायद से यहाँ पे newspaper की headline change होती है आगे हम एक plane को crash होते वे देख सकते हैं यह scene comic में से लिया गया है comic में Flash सारे passenger को save करता है तो first episode में हम Flash, Kid Flash और XS को यह सारे passenger को save करते वे देख सकते हैं इस ट्रेलर में हम fan favorite Flash ring देख सकते हैं अगर आप Flash के बहुत बड़े fan हो तो आपको पता होगा कि यह ring Flash के लिए कितनी important है और यह ring किस तरीके से काम करती है अगर आप नहीं हो तो मैं बता देता हूँ Flash यह ring में अपना super hero costume store करके रखता है जैसी कि यह flash ring Nora Berry को देती है तो हम Flash के costume में कुछ changes देख सकते हैं क्योंकि Nora की जो ring यह वो असल में future से है ट्रेलर के last में हम इस season के villain Sekada को देखते हैं इसके पास lightning shape dagger भी है कॉमिक में भी Sekada के पास lightning shape dagger है इस super villain के power यह है कि यह दूसरे के life को steal कर सकता है इसलिए Sekada immortal है अब इस TV सीरीज में इस villain के क्या power यह अभी तक हमें पता नहीं है तो episode 1 देखने के बाद हमें पता चल जाएगा कि इस super villain के पास क्या power यह Flash season 5 में हम gorilla grod और king shark का team up भी देख सकते हैं इस show के producers ने कहा है कि वो लोग इस पे काम कर देए Flash season 5 में Flash Nora Allen की mistake और Sekada villain से deal करेगा ऐसा हो सकता है कि Nora Allen की जो mistake है और Sekada से related है तो आप लोगों को क्या लगता है यह mistake के बारे में आपके जो भी opinions है वो आप मुझे comment में बता है अगर आपको है मेरा वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को like करें इस वीडियो को share करें और मेरे चैनल को subscribe करें